बॉलिवट में भारतिय खिलाडियों पर बायोपिक बनाने का चलन साथ चल पड़ा है प्रियंका चोपड़ा की मेरिकॉम से लेकर सुशांत की एमेस धोनी दे अंटोल स्टोरी तक ऐसी सभी फिल्मों ने बॉक्स आफिस पर तो अच्छा प्रदर्शन किया है साथ ही लोगों का दिल भी जीता वैसे हाल ही मेर खबर आई थी कि सायना नहवाल की लाइफ पर भी फिल्म बन रही है और उनके इस किरदार को बड़े पर श्रद्ध कपूर निभाने वाली है वही अब सुनने में आ रहा है कि सायना के कोच और पूर्व भारतिय खिलाडी गोपी चंद पर भी एक बायपिक बनने जा रही है आपको बता दें कि इस बायपिक के लिए खिलाडी कुमार यानि अक्षर कुमार को सायन किया जा सकता है आपको बता दें कि फिल्म मेकर विक्रम मलहूत्रा ने जो एरलिफ्ट और बेबी जैसी हिट फिल्मों को प्रोड्यूस कर चुके हैं उन्होंने गोपी चंद की बायपिक बनाने के लिए राइट्स हासल कर लिये हैं वहीं हाली मेक बातचीत में विक्रम ने बताया गोपी चन जैसे एक महान खिलाडी की जिंदगी पर फिल्म बनाने और उनकी कहानी पुरी दुनिया को बताने का मौका मिलना उनके लिए बड़े सम्मान की बात है ये एक बड़ी जिम्मिदारी भी है क्योंकि गोपी की उपलब्दिया केवल पेड़ना दायक ही नहीं है बलकि समाज, देश और खेल के प्रती उनका योगदान भी बहुत बड़ा रहा है हमारी कोशिश रहीगी कि हम उनकी जिंदगी को बहुत प्रमाड़िक और प्रवावी तरीके से परदे पर पेश कर सके है वैसे आपको बता दें कि अक्षे बलबीर सिंग की जिंदगी पर बन रही फिल्म गोल्ड में नज़र आने वाले है इसका मतलब अक्षे को दो बाइपिक्स में देखना वाकई दिल्चस्प होने वाला है नियूज एक्सपरिस के रिपोर्ट